भोले राम आजा राम भोले राम।
मन में राम बसा ले, मन में राम बसा ले।
भोले राम आजा राम भोले राम।
ओम अमृतेश्वरे नमः। मेरा नाम अनिरुद्ध सुरेश है और मैं बारहवीं कक्षा में पढ़ता हूँ। आज मैं आपके सम्मुख युद्धकांड के कुछ महत्वपूर्ण घटनाओं के वर्णन करने जा रहा हूँ। इसमें पहली प्रस्तुति संजीवनी बूटी के लिए हनुमान का प्रस्थान, तत्पश्चात मारीच पुत्र कालनेमी का आगमन तथा संजीवनी दिव्य औषधि की विशेषता एवं मेघनाथ का वध। श्री राम, लक्ष्मण और इंद्रजीत के युद्ध के बीच में इंद्रजीत की नजर लक्ष्मण में पड़ी और एक अद्मय अस्त्र उसके तरफ भेज दिया जो सीधे लक्ष्मण के हृदय में लग गया और वह उसी समय जमीन पर घायल होकर गिर पड़ा। तब राम को बहुत दुख हुआ और सोचने लगा कि वह कैसे लक्ष्मण को फिर से जीवित कर सकता है। वैद्य सुशील को बुलाया गया था रणभूमि में और उन्होंने संजीवनी जड़ी बूटी के बारे में कहा जो द्रोणगिरी पर्वत पर है और वहां से सूर्यदेव से पहले ही वह जड़ी बूटी लेकर आना था और यह कार्य करना असंभव है। अब राम सोचने लगा कि कब और कैसे और कौन यह सब कार्य कर सकता है। उतने में ही हनुमान जी श्री राम से कहते हैं कि हे प्रभु, आप किंतु दुखी मत होना, मैं द्रोणगिरी पर्वत जाकर जल्दी से जल्दी संजीवनी जड़ी बूटी लेकर आऊंगा। श्री राम यह सुनकर बहुत ही खुश हुआ और उन्हें आशीर्वाद दिया कि तुम अपने काम में पूरी तरह सफल होंगे। यह सुनकर हनुमान हाथ जोड़कर अनुमति ली और एकदम से विशाल रूप में प्रकट होकर छलांग लगाकर आसमान में उड़ने लगा। जब हनुमान आकाश में उड़ रहे थे तब रावण ने उसे देख लिया था और रावण समझ गया था कि वह पवन पुत्र हनुमान ही है, जिसे श्री राम ने लक्ष्मण को बचाने के लिए द्रोणगिरी पर्वत में भेजा गया था। लेकिन रावण को यह मंजूर नहीं था कि हनुमान वहां तक जाए और लक्ष्मण की जीवन बचाए। उससे पहले ही उसे हमेशा के लिए मार डालने का निश्चय लिया। परंतु रावण ने अपने चाचा कालनेमी को यह आदेश दिया कि वह जाकर हनुमान को मार डाले। लेकिन कालनेमी को भी यह मंजूर नहीं था। इसके पश्चात रावण ने अपनी आधी राज्य को उसे सौंप देने का वादा किया। यह सुनकर कालनेमी मान गया।
कालानेमी ने अपने आप को एक ऋषि का रूप धारण करके हनुमान को एक नदी में स्नान करने को कहता है। हनुमान ऋषि को आदर करते हुए उस नदी की ओर बढ़ा। तब अचानक एक मगरमच्छ उसे दबोचने आता है। इसके पश्चात हनुमान उसे मार गिराता है। इतने में ही वहां पर एक कन्या प्रकट होती है, जो हनुमान से कहती है कि हे प्रभु, तुमने मुझे जीवन वरदान दिया है और मुझे श्राप से मुक्त किया है, मगर सावधान रहो, वह ऋषि नहीं है, बल्कि वह रावण ने तुम्हारे वध के लिए भेजा गया एक असुर है। अब पूरी बात हनुमान को समझ में आया और उन्होंने उस उस ढोंगी ऋषि को ऐसा फेंका कि वह सीधा लंका में पहुंच गया और रावण के सामने आकर मर गया। रावण बहुत ही क्रोधित हुआ। इधर हनुमान जी के पास बहुत कम समय बचा था, इसलिए हनुमान जी ने सूर्यदेव को अपने बगल में रख दिया और द्रोणगिरी पर्वत की ओर बढ़ गया। वहां पहुंचते ही हनुमान जी ने उस पूरे पर्वत को ही अपने कंधे पर उठाया और आश्रम पहुंच गया। वहां पहुंचते ही वैद्य सुषेण ने उस पर्वत से वह जड़ी बूटी तोड़कर लेप बनाकर लक्ष्मण पर लगाया। कुछ ही देर में लक्ष्मण ने आंखें खोली और यह देखकर श्री राम बहुत ही प्रसन्न हुए। इसके पश्चात हनुमान जी ने सूर्यदेव को भी आसमान में छोड़ दिया। सूर्यदेव आसमान से हनुमान जी को देखकर प्रणाम किया। हनुमान जी की राम भक्ति की कथा संसार भर में प्रसिद्ध है, लेकिन लक्ष्मण के कथा के बिना रामायण अधूरा है। अब श्री राम और लक्ष्मण इंद्रजीत के वध के लिए निकल पड़े, लेकिन इंद्रजीत का वध वो ही कर सकता है जो बिना पानी बिना सोए रह सकता है, और यह सब लक्ष्मण अच्छी तरह से निभाया। इंद्रजीत एक महायज्ञ करता है जो उसे महाशक्तिशाली बनाता है। आखिर में इंद्रदेव ने मूल देव अस्त्र अथवा अधिदेवता अस्त्र को राम के चरण पर रखकर लक्ष्मण को सौंप दिया और लक्ष्मण श्री राम का आशीर्वाद लेकर इंद्रजीत का वध किया। इस तरह लक्ष्मण श्री राम से भी बड़ा योद्धा बना। धन्यवाद। ओम नमः शिवाय।
സാനന്ദരൂപം സകലപ്രബോധം ആനന്ദദാനാമൃതപാരിജാതം മാനുഷ്യപത്മേഷു രവിസ്വരൂപം പ്രണാമി തുഞ്ചത്തെഴുമാര്യപാദം. അധ്യാത്മരാമായണം യുദ്ധകാണ്ഡം ഔഷധഹരണയാത്ര. രാമസൗമിത്രി സുഗ്രീവാംഗദാദികൾ അവരെ വരിലും വിശേഷിച്ചു നീ. ചോദിച്ചതെന്തു സമീരണപുത്രനെ മോദിച്ചതെന്തവനെ കുറിച്ചേറ്റവും. എങ്കിലോ കേൾക്ക നീ മാരുതിയുണ്ടെങ്കിൽ സങ്കടമില്ല മറ്റാർക്കുമറിഞ്ഞാലും. മാരുതപുത്രൻ മരിച്ചിതെന്നാകിൽ മറ്റാരുമില്ലൊക്കെ മരിച്ചതിനൊക്കുമേ. സാരസ സംഭവ പുത്രവാക്യം കേട്ടു മാരുതിയും ബഹുമാനിച്ചു സാദരം. ഞാനിതല്ലോ മരിച്ചില്ലെന്നവൻ കാൽക്കലാമോദം കൊണ്ടു വീണ്ടു വണങ്ങിനാൻ. ഗാഢമായ ശ്ലേഷവും ചെയ്തു ജാംബവാൻ കൂടെ തലയിൽ മുകർന്നു ചൊല്ലിടിനാൻ. മേഘനാദാസ്ത്രങ്ങളേറ്റു മരിച്ചൊരു ശാഖാമൃഗങ്ങളെയും പിന്നെ നമ്മുടെ രാഘവന്മാരെയും ജീവിച്ചിരുത്തുവാൻ ആകുന്നവരാരുമില്ല നീ എന്നിയേ. പോക വേണം നീ ഹിമവാനെയും കടന്നാകുലമറ്റു കൈലാസ ശൈലത്തോളം. കൈലാസ സന്നിധിയിങ്കൽ ഋഷഭാദ്രിമേലുണ്ടു ദിവ്യൗഷധങ്ങളറിക നീ. നാലുണ്ടു ദിവ്യൗഷധങ്ങളവറ്റിനു നാലിനും നാമങ്ങളും കേട്ടുകൊള്ളുക. മുമ്പിൽ വിശല്യകരണി എന്നൊന്നിടോ പിമ്പു സന്താനകരണി മൂന്നാമതും. നല്ല സുവർണകരണി നാലാമതും ചൊല്ലുവൻ ഞാൻ മൃതസഞ്ജീവനി സഖേ. രണ്ടു ശൃംഗങ്ങളുയർന്നു കാണാമവ രണ്ടിനും മധ്യേ മരുന്നുകൾ നിൽപ്പതും. ആദിത്യനോളം പ്രഭയുണ്ടു നാലിനും വേദസ്വരൂപങ്ങളെന്നുമറിക നീ. വാരാനിധിയും വനങ്ങൾ ശൈലങ്ങളും ചാരുനദികളും രാജ്യങ്ങളും കടന്നാരാൽ വരിക മരുന്നുകളും കൊണ്ടു മാരുതനന്ദന പോക നീ വൈകാതെ. പൂർവം രാമതപോവനാദിഗമനം ഹത്വാ മൃഗം കാഞ്ചനം വൈദേഹീഹരണം ജടായുമരണം സുഗ്രീവസംഭാഷണം ബാലീനിഗ്രഹണം സമുദ്രതരണം ലങ്കാപുരീദാഹനം പശ്ചാത്രാവണകുംഭകർണഹരണം ഏതദ്വിരാമായണം.